नमस्कार साथियों, आज हम आपके सामने एक वीडियो लेकर आए हैं जिसमें आरक्षण के ऊपर समीक्षा की गई है। अब सबसे पहला सवाल उठता है कि भाई हमें आरक्षण की समीक्षा करने की क्यों ज़रूरत पड़ गई? ज़रूरत यह पड़ गई कि कुछ समय से मैं देख रहा हूँ कि आरक्षण के नाम पर, obc आरक्षण के नाम पर केवल और केवल अहीर को टारगेट करा जा रहा है और कोई भी टिप्पणी की जाती है वो केवल और केवल अहीर के ऊपर की जाती है। जबकि मैं आपको बता दूं, मंडल कमीशन में तीन हज़ार सात सौ तैंतालीस जातियों को पिछड़ी माना गया था और आज की डेट में वो संख्या बढ़कर पाँच हज़ार तेरह हो गई है। तो इन सब जाति छोड़कर पूरी सीधे जाकर अहीर को टारगेट क्यों करा जाता है? अब सबसे बड़ी बात है कि हमारे सामने जब हमने समीक्षा की तो कुछ ऐसे तथ्य पाए जिनसे या तो समाज को अनजान रखा गया या समाज जानबूझकर, पूरा भारत उस बात से जानबूझकर अनजान और उसको इग्नोर करता रहा, उससे जानबूझकर अनजान बना रहा। वो बातें क्या हैं जरा मैं आपको सामने प्रस्तुत करना चाहता हूँ कि कुछ राज्यों में जो ब्राह्मण जाति के गोसाई, जोगी या आपके गिरी होते हैं उनको भी obc में आरक्षण प्राप्त है। अभी एक जगह देख रहा था नेट पर तो पता चला कि आपके केरला, कर्नाटक और मणिपुर, इन जगहों पर भी ब्राह्मणों को आरक्षण प्राप्त है, जैसे कि विश्वकर्मा ब्राह्मण, गौड़ा सारस्वत ब्राह्मण, राठी ब्राह्मण और कई जगह पर तो ऐसे ऐसे तथ्य आए हैं जिनसे मुझे देखकर ये लगता है कि कुछ लोग अपने आप को तो जो जनरल का झूठ बोलकर बच जाते हैं और सीधा जो पूरा आरोप है वो अहीर पर जड़ दिया जाता है। इन पाँच हज़ार तेरह जातियों में सीधा के सीधे तौर पर जैसे पूरा आरक्षण का फ़ायदा एक अहीर जाति उठा रही है। पूरे सत्ताईस परसेंट आरक्षण को बस एक अहीर जाति ही खा रही है, कोई दूसरा खा ही नहीं रहा है इसको। इस तरह से ये जो समाज में एक तरह से प्रचलन चल गया है, चलन चल गया है, ये चलन नहीं है, ये कुचलन है समाज में गंदगी फैलाने का।
आपके मौर्य भी ले रहे हैं, आपके gujjar भी ले रहे हैं, jat भी ले रहे हैं यूपी में, आपके और भी बहुत जातियां जो अपने आप को कहने को तो वर्ण कहती हैं, पर चुप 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 पर्दे के पीछे आ। तो मैं कह रहा था कि कहने को तो कुछ लोग अपने आप को ना जाने क्या क्या कहते रहते हैं और चुप पर्दे के पीछे आरक्षण का लाभ लेते रहते हैं। मैं किसी जाति से दुश्मनी नहीं रखता हूँ और ना ही मैं रखना चाहता हूँ, ना ही मैं किसी जाति को टारगेट कर रहा हूँ। मैं बस यही कहना चाह रहा हूँ कि ये जो लोग चलन जिस तरह का चला है टारगेट करने का अहीर को, ये गलत है और ये बंद होना चाहिए। अब दूसरी बात आती है, अगर आप आरक्षण के ऊपर ही बात करते हैं तो 1993 में केंद्र सरकार ने ये पूरे भारत में लागू करा obc को, तो क्या इससे पहले अहीर आगे नहीं बढ़ रहा था? बढ़ रहे थे। अभी कुछ ऐसे तथ्य भी सामने आए कि वो भी आज तक किसी ने सामने लाया है ना। आपकी ये यादवी संगठन हो तो जैसे उस पर मौन धारण करके बैठे हैं, कोई कार्य नहीं किया। आपके ahirwal एक पूरा राज्य रहा, मैंने पिछली वीडियो में उस बारे में डाला है कि पहले पूरा ahirwal कैसे अहीरों का राज्य था, कैसे वो कट गया, कैसे उसको तोड़ दिया गया, वहाँ पर कैसे अहीर राजा रहे। जलीलपुर में आपके मैनपुरी के भारोल रही, उन्होंने तो कन्नौज और मैनपुरी में अपना राज्य स्थापित करा। शिकोहाबाद में उरावर की एक रियासत रही, रूपधनी की रियासत रही, यहाँ तक कि बिहार में भी एक रियासत जमींदारी इतनी बड़ी रही कि मंडल कमीशन जो है उसी परिवार के एक व्यक्ति ने दिया है समाज को, वो खुद जमींदार परिवार से थे। खैर, मैं इससे एक अलग और बात जहाना चाहना चाहता हूँ। जो लोग आरक्षण कह रहे हैं कि आरक्षण का लाभ उठाया जा रहा है, लाभ उठाया जा रहा है, कुछ लोग अंग्रेज़ों के समय में जब एक आरक्षण रूपी रेजिमेंट बनी, यानी जो अंग्रेज़ों के लिए वफादार थे, अंग्रेज रेजिमेंट के रूप में एक आरक्षण दे दिया, क्योंकि वो अंग्रेज़ों को वफादार थे। आप आज जाइए नेट पर, आप कुछ रेजिमेंटों डालिए और कुछ जातियों की रेजिमेंट निकल कर आएंगी। अब ये आप खुद देख लीजिए कि अंग्रेज़ों ने उन जातियों की रेजिमेंट किस आधार पर बना दी, वो किस आधार पर अंग्रेज़ों ने सेना में लेते रहे। क्या अंग्रेज़ों को उनसे फ़ायदा हो रहा था या नुकसान? अब कोई अपना दुश्मन को अपने पास तो बैठाना पसंद नहीं करेगा, उसको हथियार देना पसंद नहीं करेगा। हथियार उसी को दिया जाता है जो अपना करीबी होता है। तो अंग्रेज़ों को कौन करीबी रहा, किसने आरक्षण का लाभ लिया?
बाकी समीक्षा आप उसकी खुद कीजिएगा। बाकी का सवाल मैं आप पर छोड़ देता हूँ। चिंतन कीजिए, मंथन कीजिए, कहाँ गलत हो रहा है, कहाँ सही है। रेजिमेंट रूपी आरक्षण, उस पर क्यों दुनिया मौन है, उसको चुप क्यों लिया जा रहा है, उसको भी खोल कर देखा जाए, वो कब से है। obc obc आरक्षण कब मिला। अगर आप मेरी वीडियो से आपको लगता है कि एक बहुत बड़ा ऐसा तथ्य सामने आया है जो आज तक कभी उजागर नहीं किया गया, तो प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। हर किसी के पास ये वीडियो पहुंचना चाहिए और ये जो इन तथ्यों से जो अभी तक अनजान थे वो तथ्य सबके सामने आने चाहिए। और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। आपका सहयोग इस समाज से इस कुरीति को मिटाने के लिए बहुत बड़ा एक योगदान होगा। इस छोटे से कार्य को करके एक योगदान की तरफ अग्रसर होइए। धन्यवाद।